पैएजुएill Prinถ असलाम लइकुम दोस्तों आउजुँ भी कहानी सुनो कहानी आउन्टी से कहानी सुनो सब काम छोड़ छाड़ कर आजएओ बैठो कहानी सुनो सोस्त अन्वर की कहानी सुनो आजओ भाई आजओ कहानी सुनो मुसानिफा हैं जहरा नासेर और मुसविरा हैं यसरा जहरा आजाओ भई आजाओ आगए सब बहुत अच्छा सुस्त अन्वर बहार के मौसम में किसान खेतों को तयार कर रहे थे एक बिल में से चुहों का हांदान निकला और वो सब भी खेतों में खेलने लगे गर्मी के मौसम में फसलें उग रही थी चुहे भी गर्मी के मज़े लेने लगे खिजा में किसान सर्दियों की तयारी कर रहे थे चुहे भी सर्दियों की तयारी में मसरूफ हो गए थे चुहे अपने घर को गर्म रखने के लिए तिनके जमा कर रहे थे पर अनवर कहा था? अनवर सुस्त चुहे क्या कर रहे हो हमारी मदद करो मैं रंग जमा कर रहा हूं चुहे खाने के लिए अनाज जमा कर रहे थे पर अन्वर कहां था अन्वर सुस्त चुहे क्या कर रहे हो हमारी मदद करो मैं सुरज की शुआएं जमा कर रहा हूँ चुहे सर्दियों के लिए एक आराम बेग घर बना रहे थे पर अन्वर कहां था अन्वर सुस्त चुहे क्या कर रहे हो हमारी मदद करो मैं खुबसूरत अलफाज जमा कर रहा हूँ सारे चुहे नाराजगी से सर हिला कर चले गए सर्दियां बहुत ठंडी थी, बर्फबारी भी हो रही थी और चुहे अपने घर में बिल्कुल महफूस बैठ रहे थे लेकिन वक्त कुजरने के साथ साथ उनको ठंड, भूक और उदासी महसूस होने लगी अनवर सोस्त चुहे, क्या कर रहे हो, हमारी मदद करो अनवर बोला, अपनी आखें बन करो और मेरी बात सुनो तुम एक बड़े से खेत में हो, उपर सुनेहरा सूरज मुस्कुरा रहा है उसकी सुवाओं को अपनी जिल्द पर महसूस करो ये सुनते सुनते सब चुहों को गर्मी लगने लगी ये क्या चादू था? सुनते सुनते सब चुहों को रंगी फूल नजर आने लगे ये क्या चादू था? फिर अनवर बोला, अपनी आखें बन करो और मेरी बात सुनो इस खेत में हर तरहां के फूल है बड़े बड़े लाल फूल, छोटे गुलाबी फूल, गोल नीले फूल अब अनवर गाने लगा गाना सुनते सुनते सब चुहों की ठकन दूर होरे लगी ये क्या चादू था? चुहों ने सोचा था कि अनवर सुस्त है क्योंकि उसने उनके साथ मिलकर खाना और तिनके नहीं जमा किये थे लेकिन दरसल उस पूरे वक्त में वो मुक्तलिफ, दिल्चस्प और अहम चीजें तलाश कर रहा था सबने अनवर की मदद से सर्दियां हसी-खुशी गुजारी और अगली बहार का इंतिजार करने लगे आपका है कोई ऐसा दोस्त जो मुक्तलिफ, दिल्चस्प और अहम चीजें जमा करता हो? अगर आपको लगती है हमारी कहानिया अच्छी और आप सुना चाहते हैं और नई नई मज़ेदार कहानिया तो फिर आपको करना पड़ेगा सब्सक्राइब का बटन क्लिक तो कीजिए